તો કેજરીવાલના કૌભાંડ સામે હવે પૂર્વ ધારાસભ્ય પણ આરોપ લગાવી રહ્યા છે. કેજરીવાલ પર રૂપિયા લઈને ટિકિટ વેચવાનો આરોપ છે. દિલ્હીના સીમાપુરીના પૂર્વ ધારાસભ્ય ધર્મેન્દ્ર કોહલીએ પણ આરોપ લગાવ્યો છે. પરિવહન મંત્રી કૈલાશ ગેહલોત પાસે ચારસો પ્રોપર્ટી હોવાનો પણ ખુલાસો થયો છે. તો એક બાદ એક અરવિંદ કેજરીવાલ ઉપર આરોપ લગાવવામાં આવી રહ્યા છે, ત્યારે હવે પૂર્વ ધારાસભ્યએ પણ આરોપ લગાવ્યો છે, જેમાં રૂપિયા લઈને ટિકિટ વેચવાનો આરોપ પણ હવે અરવિંદ કેજરીવાલ ઉપર પૂર્વ ધારાસભ્યએ લગાવ્યો છે.
Delhi के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल मौजूदा दौर में ईडी के सवालों का जवाब दे रहे हैं और उनकी कस्टडी एक अप्रैल तक बढ़ाई गई है। लेकिन अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी कैसे हुई, अरविंद केजरीवाल के भ्रष्टाचार को उजागर कैसे किया गया, ये सब कुछ कैसे पॉसिबल हुआ, आज इस पूरे रिपोर्ट में हम आपको बताएंगे। मेरे साथ अंशुमन जोशी जी हैं, आ, इनसे बात करेंगे। सर, स्वागत है आपका Gujarat First पर।
नमस्कार जी।
आपसे बात करें, आपके साथ जो लोग हैं, बता दें कि ये सब आम आदमी पार्टी के पूर्व विधायक हैं। आ, नाम बताइए।
मेरा नाम अशोक चौहान है और मैं अंबेडकर नगर से पूर्व विधायक।
आपका नाम?
Dharmendra Singh Kohli, Seemapuri ex MLA.
आपका नाम सर?
गुरजिंदर सिंह, अमृतसर से हूँ।
ठीक है। अब आप देखिए, अ-, अरविंद केजरीवाल ने जब पार्टी का गठन किया था तो ये सब, अ, वो लोग हैं जो अरविंद केजरीवाल के साथ शुरुआती दौर पर थे, लेकिन आज के मौजूदा वक्त में ऐसी कई सारी गतिविधियां हो रही हैं जिन्हें लेकर लगातार आम आदमी पार्टी पर सवाल उठ रहे हैं। अंशुमन जोशी जी से बात करेंगे। सर, क्या कुछ खुलासा करने वाले हैं आप?
देखिए, मैं ये कहना चाहता हूँ कि अ, केजरीवाल जी के भ्रष्टाचार की you know सीमाएं अगर हम बात करें, बिल्कुल चरम सीमा पे हैं। भ्रष्टाचार इनका, इनके एमएलएज, इनके मिनिस्टर्स का रोज खुल खुल के आ रहा है। अभी सुनने में आया है इनके 18 एमएलए पूरी तरह से लिप्त हैं और हर एमएलए कई सौ करोड़ की संपत्ति बना के दिल्ली में बैठा है। जिन लोगों के पास में घर में रहने के लिए जगह नहीं थी, लोगों के घर में रहते थे, you know, एक तो इन्हीं के घर में रहते थे, you know, जिनके बारे में कहें आला बड़े नेता हैं, राजेंद्र नगर से विधानसभा मेंबर हैं, एमएलए हैं राजेंद्र नगर से, तो दुर्गेश पाठक जी।
हम्म।
तो अगर हम प्रैक्टिकली बात करें कि ये वो सब लोग हैं जो लोगों के पास कुछ नहीं था, आज इनके पास बड़ी-बड़ी गाड़ियां हैं, बड़े-बड़े मकान हैं, सब भ्रष्टाचार से आया है। और आज का मुद्दा थोड़ा सा मैं बता देता हूँ। कैलाश गहलोत जी, जैसे आप देखें, कैलाश गहलोत जी का तो मतलब सारी सीमाएं पार हैं। 1200 करोड़ रुपए की संपत्ति लेके वो बैठे हैं, सारी प्रॉपर्टियां एमएलए मिनिस्टर बनने के बाद उन्होंने खरीदी हैं और उनके पूरे परिवार के पास है। मुझे आप ये बताइए, एक कोई भी दिल्ली का व्यक्ति 1200 करोड़ रुपए तो सर्कल रेट है, 1200 करोड़ की प्रॉपर्टी अगर रखता हो तो भ्रष्टाचार ही नहीं होगा तो क्या होगा, कहां से आया पैसा?
एक सवाल उठता है कि, अ, अरविंद केजरीवाल भी जब पहले आए थे, आपको याद होगा अन्ना हजारे के साथ, तो उन्होंने बड़े-बड़े वादे किए थे। और जैसा कि मैं देख रहा हूं पूर्व विधायक हैं दोनों, अ, अलग-अलग विधानसभा से, तो आप लोग उनके साथ जब जुड़े तो ऐसा क्या हुआ कि आप लोग पूर्व हो गए और अरविंद केजरीवाल जी ने आपका साथ छोड़ दिया?
अब मैं अपनी असलियत बताऊं, क्योंकि जिस सीट से मैं लड़ा, इलेक्शन लड़ा आम आदमी पार्टी में 2013 में, वहाँ पे चौधरी प्रेम सिंह थे, कांग्रेस के बहुत बड़े लीडर, और दो टाइम के वो स्पीकर भी रहे और 55 साल से कभी हारे नहीं थे। वो जीत हमने हासिल की थी। लेकिन समय बदलते देर नहीं लगती है, वही आम आदमी पार्टी ने करा, अरविंद केजरीवाल जी ने। मैं कहूँ कि वो कुछ लोग थे जिन्होंने मिलके एक साजिश रची और मेरी टिकट को किसी और को दे दिया कुछ पैसे लेकर। तो आज जो मौजूदा विधायक हैं वहाँ, वो जो बने अब आने वाले टाइम में मेरे बाद, वो पैसे देकर टिकट लेकर आए थे।
आप बहुत बड़ा आरोप लगा रहे हैं कि पैसे देकर टिकट दे दिया गया,
सर स्पष्ट करते हैं, एक करोड़ चालीस लाख रुपए लिए थे।
लेकिन अगर हम प्रूफ देखें, ऐसे कहना तो अलग बात होती है, लेकिन प्रूफ मांगती जनता।
भ्रष्टाचारी लोगों के पास कैश बहुत होता है, दे देते हैं, रेड करनी चाहिए ईडी को।
पहले ही चुनाव में पच्चीस हजार रुपए जो इसने दिखाए थे, एक रुपया भी नहीं था मेरे अकाउंट में, वो इसने डलवाए थे। उसके बाद में कहा भाई नए एक चुनाव हो चुका है, दूसरा चुनाव आ रहा है, तेरे पास पैसा नहीं, हम तेरी टिकट नहीं दे सकते, अगर तेरे पास में पैसा है चुनाव लड़ सकता है तो लड़, नहीं तो मैं तेरी टिकट काट दूंगा। बस इतना ही सही सवाल था, उसने मेरी टिकट काट के बेच दी। और आज हर चुनाव में वो टिकट पहले एमएलए की बेच रहा था, आज काउंसलर की बेच रहा, अब एमपी की बिक रही है। बताओ ना कितने कैंडिडेट हैं जो दिल्ली में चुनाव लड़ रहे हैं, वो वॉलंटियर से विधायक बनने के बाद में एक ही आदमी का आया है, उसके अलावा किसी भी एमपी में इसके गरीब आदमी से या कोई वॉलंटियर से खड़ा नहीं है। जिसकी जेब में पैसा है आज वो चुनाव लड़ रहा है, जिसकी जेब में पैसा नहीं है वो इसकी टोपी पहन के सिर्फ रोडों पे घूम रहा है।
तो साफ तौर से आने वाले समय में अब एक बार फिर से विधानसभा में कुछ सीटों पर चुनाव लड़ने की तैयारी की जा रही है और इसमें सबसे अलग बात यह है कि अरविंद केजरीवाल के पूर्व साथी, पूर्व विधायक जो रहे हैं, ये भी इनके साथ है, तो कहीं ना कहीं आने वाले समय में एक उम्मीद की किरण जरूर देख रहे हैं। कैमरामैन गौरव सक्सेना के साथ देवनाथ पांडे, गुजरात।